हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज बात करते हैं हम लोग उन प्लांट्स की Cutting के बारे में जो 100% Grow हो जाती है। इन प्लांट्स की Cutting आपको कहीं से भी मिले आप ले लीजिए, क्योंकि ये 100% Grow होती ही है। तो इस लिस्ट में जो हमारा पहला नाम है वो है ये Wondering Zew, इसे Zebra vine भी कहते हैं। बहुत Easy to Grow plant है, आप इसे hanging basket में लगाइए, बहुत ईजिली Grow हो जाता है। ये देखिए, ये पीछे से पर्पल कलर का होता है और बहुत सुंदर लगता है देखने में। इसकी आप छोटी से छोटी Cutting लगा दीजिए और ये Grow हो ही जाता है। इस समय बारिश का मौसम है तो Cutting Grow करने का सबसे अच्छा समय है। ये देखिए, इसे नोड एरिया से इसको कट कर लीजिए और इतना सा आप इसको मिट्टी में लगा दीजिए इतना सा, और आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट प्लांट ये देखिए Purple heart vine है। ये देखिए बहुत खूबसूरत प्लांट है और इसका कलर बहुत सुंदर लगता है। यहाँ पर इसकी टिप पर फ्लावर आते हैं और इसकी भी आप Cutting लगा दीजिए। आप कैसी भी Cutting, छोटी या बड़ी, इस तरीके से आप Cutting ले लीजिए और नीचे की दो लीव्स आप हटा दीजिए और आप इसको मिट्टी में बस ऐसे लगा दीजिए और लग गया आपका प्लांट। नेक्स्ट प्लांट जो है हमारी लिस्ट में वो है ये Turtle vine. ये देखिए कितने अच्छे से Grow हो रही है Turtle vine. इसको भी आप Cutting से बिल्कुल Grow कर सकते हैं और गारंटी है कि ये प्लांट मरेगा नहीं। ये देखिए, ये hanging basket में ये प्लांट भी बहुत खूबसूरत लगता है। ये देखिए, इसके हर एक नोड एरिया से आपको जड़ें निकलते हुए दिखाई देंगी। बहुत खूबसूरत प्लांट है और बहुत जल्दी Grow हो जाता है। ये देखिए, ये Bovillian zew का प्लांट है। ये देखिए, इसमें और Turtle vine में बहुत हल्का सा डिफरेंस होता है और ये भी Cutting से Grow हो जाता है। ये देखिए, Nursery वाले भैया के पास से मैं छोटी सी Cutting लेकर आई थी और ये अब बहुत अच्छे से चलने लगा है। इसे मैंने इसी प्लांट पॉट में लगा दिया था। ये देखिए, इसके बाद जो प्लांट है वो है ये क्रासुला का प्लांट, इसे जेड प्लांट भी कहते हैं। इसकी भी आप छोटी से छोटी Cutting लगा दीजिए। बारिश का मौसम है, Cutting Grow करने के लिए बहुत अच्छा मौसम है, इसलिए मैं बार बार आपको कह रही हूँ कि आपको जो प्लांट तैयार करनी है, अपने गार्डन तैयार करना है, इससे अच्छा मौसम आपको नहीं मिलेगा। ये देखिए इसी, और ये जो नेक्स्ट प्लांट है वो ये टैंगल हार्ट प्लांट है। इसको भी आप Cutting से Grow कर सकते हैं। बस Cutting आप जो भी जहाँ भी Grow कर रहे हैं बस सॉफ्ट मीडियम लीजिए, बहुत हार्ड मिट्टी में Cutting को ना Grow कीजिए और बहुत जल्दी से ये Grow हो जाता है और बहुत जल्दी फैल भी जाता है। नेक्स्ट प्लांट जो है Cutting से Grow होने वाला वो है ये Singonium. आप किसी भी प्रकार का Singonium, छोटी लीव्स का, बड़ी लीव्स का, आप Cutting से अच्छे से Grow कर सकते हैं। ये देखिए, आप इसकी जैसे जैसे ब्रांचेस निकली हैं, आप इनके नोड एरिया से इसको कट करके या तो पानी में Grow कर लीजिए या इस तरीके से देखिए इसकी नोड एरिया में एक अलग से ब्रांच और प्लांट निकलने लगता है। इसे आप कट कर लीजिए और लगा दीजिए। इसके बाद जो प्लांट है हमारी लिस्ट में वो है Money plant. हमारा एवरग्रीन Money plant, आप इसको Cutting से लगा दीजिए और इसकी Cutting 100% चलती ही चलती है। ये देखिए, आप किसी भी प्रकार के Money plant को लगा दीजिए, चाहे तो hanging basket तैयार कीजिए या पॉट तैयार कीजिए, इसको हैंग कर लीजिए या फिर इसको ऊपर चढ़ा दीजिए। ये हर तरीके से खुश रहने वाला प्लांट है। इसके बाद जो प्लांट है हमारी लिस्ट में वो है ये स्नेक प्लांट। जी हाँ फ्रेंड्स, आप इस स्नेक प्लांट को भी Cutting से Grow कर सकते हैं। आप इसकी लीव्स को दो से तीन पार्ट में कट करके ज़मीन में लगा दीजिए और हर एक पार्ट से इसमें नया प्लांट Grow हो जाता है। सारे ही प्लांट्स को Grow करने के लिए आपको बहुत एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप गार्डनिंग में बिगनर हैं तो ये सारे प्लांट्स आपके लिए बहुत अच्छे हैं। इसके बाद जो प्लांट हमारी लिस्ट में है वो ये कोलियस का प्लांट है। ये देखिए, कोलियस को भी आप Cutting से Grow कर सकते हैं। यहाँ फ्रेंड्स, आप इसकी छोटी से छोटी Cutting ले लीजिए, बहुत जल्दी Grow होने वाला प्लांट है। एक प्लांट से आप चाहते हैं कि कई प्लांट तैयार कर लें या अपने फैमिली फ्रेंड्स को गिफ्ट गिफ्ट करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा सीज़न है। आप Cutting से Grow कीजिए प्लांट और उनको किसी भी ओकेज़न पर गिफ्ट कीजिए। इसके बाद आप Philodendron को भी Cutting से Grow कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ से नोड एरिया से इसको भी कट कर लीजिए और आप इसको चाहें तो पहले पानी में और उसके बाद मिट्टी में या फिर डायरेक्ट मिट्टी में भी Grow कर सकते हैं। इसके बाद ये सॉन्ग ऑफ इंडिया प्लांट है। इसको Cutting से Grow करना थोड़ा मतलब कि इस इसके Grow होने के चांसेस थोड़े कम होते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. See you in next video. Bye bye.